सिंह विश्वविद्यालय आरा से एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना निकल कर आ रहा है सत्र 2022 से 25 के छात्र छात्राओं के लिए। जो भी छात्र छात्राएँ इस बार विश्वविद्यालय आरा में सरकारी कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, यदि आपका नामांकन किसी भी कॉलेज में आपका हुआ है तो आपको registration कराना होता है। नामांकन के बाद जो नोटिस आता है, आपका मेरिट लिस्ट से नामांकन हुआ था, मेरिट लिस्ट का नामांकन हो जाने के बाद आपको कॉलेज में पैसा जमा करके नामांकन लेना था। नामांकन लेने के बाद इसके बाद विश्वविद्यालय नोटिस जारी किया है registration कराने के लिए। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से सभी जानकारी को जानते हैं और registration से जो नोटिस है आपको हम इस वीडियो के अंत तक देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि registration कैसे होता है विश्वविद्यालय आरा में। तो सभी जानकारी को इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। विश्वविद्यालय आरा का जो सत्र 2022 से 25 था, इसमें आपका registration यदि देखिए मेन एक होता है सरकारी कॉलेज, एक होता है प्राइवेट कॉलेज। सरकारी कॉलेज में बक्सर डिस्ट्रिक्ट से लिया जाए तो एम भी कॉलेज बक्सर और डी के कॉलेज डुमरा। इसके बाद आरा में देखा जाए तो Maharaja college, Jain college, S B college, इसके बाद एम एम महिला कॉलेज और एक दो कॉलेज है सरकारी। इसके बाद कैमूर भभुआ में देखा जाए तो शंकर है, जैन है और जो तमाम जो रोहतास महिला कॉलेज है, यानी कि ये सब सरकारी कॉलेज है। सरकारी कॉलेज का लिस्ट है, आप जाकर BIHAR INFO dot in website से देख सकते हैं। जितने भी बाकी कॉलेज हैं जिसमें आपका नामांकन, ऐसे समझिए कि यदि आपका नामांकन जो है तीन हज़ार के आसपास लगा है तो वो प्राइवेट कॉलेज है। जिनका नामांकन पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच लगा है तो उनका सरकारी कॉलेज है। तीन हज़ार से ऊपर पैसा लगा है तो वो प्राइवेट कॉलेज है, उनका registration कॉलेज में होता है। बाकी सरकारी कॉलेज का registration नहीं होता है। सरकारी कॉलेज का registration नामांकन के समय ही हो जाता है और प्राइवेट कॉलेज में जो registration होता है वो नामांकन के बाद भी होता है, जिसमें हज़ार बारह सौ रुपया लगता है। तो जितने भी प्राइवेट कॉलेज के छात्र हैं वो अपने कॉलेज में जाकर संपर्क कर लीजिए। और एक बात है कि सरकारी कॉलेज के यदि आप छात्र हैं तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि छात्र छात्राओं का पंजीयन जो शुल्क है एक सौ अस्सी रुपया है एवं बिहार बोर्ड के छात्र छात्राओं का सौ रुपया है। बिहार बोर्ड का जो छात्र नामांकन कराएँ वैसे छात्र छात्राओं का मूल प्रवजन प्रमाण पत्र और अंक पत्र की छायाप्रति तथा माइग्रेशन जो फॉर्म है जमा करने का जो तिथि है बीस दो दो हज़ार तेईस रखा गया है। देखिए इसमें क्या होता है, यदि आप दूसरे स्टेट से हैं, उत्तर प्रदेश से मैट्रिक इंटर किए हैं और उत्तर प्रदेश से इंटर कराकर आप बिहार में बीए कर रहे हैं तो एक माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है जिसका ओरिजिनल जो कॉपी होता है जमा करना होता है। वो ऐसे छात्र जमा नहीं किए हैं तो उनका registration होता है। देखिए बिहार बोर्ड से हैं तो आपका registration तो होगा नहीं, प्राइवेट कॉलेज में है तो आपको जाकर कराना पड़ेगा, लेकिन सरकारी कॉलेज में नामांकन के समय ही हो जाता है।
प्राइवेट कॉलेज के छात्र हैं तो आप जाकर कॉलेज से संपर्क कर लीजिए सुबह मॉर्निंग में, सुबह सात बजे से लेकर दस बजे के बीच ही। साथ ही सरकारी कॉलेज के भी छात्र हैं, यदि आपका माइग्रेशन फॉर्म जमा नहीं है तो आप जाकर जमा कर दीजिए, नहीं तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, क्योंकि आप अदर बोर्ड से थे और जो जानकारी है आपको अपने कॉलेज में जाने के बाद पता लग ही जाएगा। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।